नमस्कार दर्शकों, मैं अलीगढ़ से Amar Ujala के लिए चमन शर्मा। ज़्यादातर देखा गया है कि बच्चा जो है अपने पिता के नाम से जाना जाता है, जैसे कि लगाते हैं कि सन ऑफ, परंतु अगर पिता बच्चे के नाम से जाना जाने लगे तो फिर वो पल ही कुछ अलग अलग होता है। जैसा कि इस समय rinku singh जो क्रिकेटर हैं ipl में, उनको उनके पिता के नाम से नहीं बल्कि उनके नाम से उनके पिता को जाना जा रहा है, जो कहते हैं कि ये ये देखिए ये है रिंकू के पिताजी या ये है इन रिंकू की माताजी। तो ये इनके लिए बहुत ही सुनहरा पल है। तो आज मेरे साथ में हैं, जैसा आप देख रहे होंगे, rinku singh के पिताजी हैं खानचंद जी और उनकी rinku singh की माताजी हैं बीना देवी जी। तो आइए इन्हीं से हम जानेंगे कि आखिर रिंकू इस मुकाम तक कैसे पहुंचा, उन्होंने कितनी जी तोड़ मेहनत की, ये भी सब यही बताएंगे। सर आपका नाम क्या है?
खानचंद है मेरा नाम।
खानचंद जी। अच्छा, तो बात शुरू करते हैं रिंकू के बचपन से। तो रिंकू को जो क्रिकेट का शौक़ है कितनी उम्र से लगा? जैसे मतलब
शुरू से ही, बचपन से ही शौक था उसे का।
लगभग जैसे उम्र की बात करें तो दस साल नौ साल, किस तरीके से?
अरे सात आठ साल से ही उसे। हाँ,
अच्छा, खेलता था, घर में खेलता, मोहल्ले में, किस तरीके से?
यहीं पे ग्राउंड है ये सामने हमारे के, यहाँ पे भी खेलता था, गोदाम पे भी सब बच्चों के साथ में का है।
हाँ हम्म अच्छा अच्छा। तो तो फिर उसके बाद आपने उसकी प्रतिभा को किस तरीके से आगे मुकाम दिया, मतलब कहाँ इसको कोचिंग के लिए ले गए?
अब कोचिंग फोचिंग तो मैं कहीं नहीं ले गया का।
तो यहाँ के बाद जैसे इनके कोच मसूद अमीनी जी, तो उनसे किस तरीके से संपर्क हुआ?
अब वो चक्कर है, छोटेपन में जब खेलता था यहाँ पे इधर उधर का है, इसमें तो मसूद अली सर हैं और ये अर्जुन सिंह फकीरा है, उनकी बदौलत है का जो मुकाम तक पहुँचा है।
हम्म हाँ हाँ जी जी हाँ
वहाँ पे ही वो अपने खेलता था का, उन्होंने खिलाया उससे।
अच्छा अच्छा अच्छा, उन्होंने भी प्रयास किया है।
हाँ,
अच्छा, एक चीज़ कुछ बातों पे मैं जानना चाहूँगा, जैसा कि आप काम क्या करते हैं इस समय प्रोफेशन?
मैं गोबला साहब गोबला इंटरप्राइज में काम करता हूँ, सिलेंडरों की डिलीवरी करता हूँ घरों पे।
हम्म अच्छा, घरों पर जाकर के सिलेंडर। अच्छा, जैसे कि कुछ मीडिया में ये आ रहा था कि रिंकू ने भी सिलेंडर उठाए, तो ये कहाँ तक है?
हाँ, मैंने काम कराया है, करवाया है मैंने काम उस पर।
नहीं तो मतलब वैसे नौकरी की है या कि?
नौकरी नहीं, मैं कभी कभार उसे अपने साथ लगा के ले जाता था, कोई बच्चा और नहीं जाता था तो वो मेरे साथ चला जाता था।
हाँ नहीं तो किस उम्र पे, जब उसकी कितनी उम्र थी?
वो अरे होगी बारह बारह साल के करीब में, बारह तेरह साल।
तो बारह साल तेरह साल का बच्चा सिलेंडर उठा ले?
हाँ, पीछे बैठ के पकड़ लेता था।
अच्छा, पकड़ लेता था बस, मतलब वैसा नहीं कि कंधे पे उठाया हुआ है, कंधे पे ऐसा कुछ नहीं उठाया या नौकरी।
हाँ, ना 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 ना, ऐसा नहीं, पकड़ के सिलेंडर बैठ जाता था और बस।
अच्छा, एक और मीडिया पर बातचीत आ रही है, जैसा कि देखा गया कि रिंकू ने झाड़ू की, पोंछा किया, हैं?
हाँ
तो क्या ऐसा कुछ सत्य है इसमें कुछ?
हाँ सत्य है ये बात है।
नहीं, कहाँ किया था?
ये कोचिंग थी है का उसमें है का
नहीं तो नौकरी लगी थी या किस?
नौकरी नहीं वैसे ही भेजा था उसे का भाई तू नौकरी कर ले ये है का।
तो उसने वहाँ किया नहीं?
गया था एक दो दफ़ा है का, फिर वापस आ गया था कि मैं मुझे नहीं करनी है।
अच्छा, कोई मतलब झाड़ू पोंछा उसको पसंद नहीं आया और वो नौकरी उन्होंने नहीं की। अच्छा, जैसा कि पांच बॉलों पे अगर पांच सिक्सर वाले पल की बात करें तो उस समय मतलब आपको किस तरीके की दुख-दुखी हो रही थी, या क्योंकि आप मैच देख रहे होंगे उस पर टीवी पर तो?
दुख दुखी तो अब दुखी तो वो हो ही गई जब रात ने हैट्रिक कर दी है का है, वो चला गया रसा लेका है, नारायण साधु ठाकुर है का, ये तीनों जने मैंने जब तो मैच गया हाथ से है का है, ये तो हमें तो बिल्कुल उम्मीद ही नहीं थी है का ये करिश्मा हो जाएगा।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ जी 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 जी। हाँ,
लेकिन एक छक्का लगा, दूसरा छक्का लगा, तीसरा, फिर तो बस धड़कन बढ़ती गई है।
तो फिर उस तरीके से धड़कन बढ़ती चली गई।
मैंने कहा अब तो ये कहानी हो जाएगी सब।
हाँ।
और मैं सोच रहा हूँ मैं भगवान कोई ना कोई चमत्कार हो जाए, और वो चमत्कार मेरे बेटे ने और ऊपर वाले ने कर कर दिखा दिया है।
हम्म। अच्छा, जैसे कि इस मैच के बाद रिंकू से बातचीत हुई होंगी आपकी फ़ोन पर, तो क्या किस तरीके से कुछ बातचीत हुई, कुछ बता?
बस बात करी, पापा अच्छा लगा देख के, मैंने बहुत अच्छा लगा बेटा तेने मेरी तो बस छाती चौड़ी कर दी मेरी।
जी जी जी।
भाई इतनी देर बात हुई मेरी बस, उसके बाद में बस मैंने बाद में बात करूँगा बेटे में।
अच्छा, तो आप अपने बच्चे को लेकर के अभी और क्या सपना देखते हैं कि
बस मैं तो यही सपना देख रहा हूँ कि अपनी टीम के लिए अच्छे रन मारे है का है और जिताए मैच हो गया कर और इंडिया खेले का, बस इतना ही चाहता हूँ।
इंडियन इंडिया के लिए खेले? तो अब मेरे साथ में है क्रिकेटर rinku singh की मम्मी, जिन्होंने उनको जन्म दिया और मतलब ये कहते हैं ना कि पहली गुरु जो होती है वह माँ होती है, जो उसको चलना सिखाती है और उसके टैलेंट को पहचानती है। तो आपका नाम क्या है?
बीना देवी।
बीना देवी जी। अच्छा, कुछ वो बताइए कि rinku singh का जन्म यहीं हुआ था इसी आवास पर?
हाँ।
अच्छा, जो अंदर कमरे हैं।
हाँ।
अच्छा, तो उस समय भी आप पे एक कमरा था, दो कमरा था, किस तरीके से थे?
एक एक हाँ।
एक ही कमरा। और आज कितने हैं?
दो हैं।
आज दो कमरे हैं। तो यहीं पर जन्म हुआ और यहीं पर रिंकू खेलता।
हाँ। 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 हाँ।
तो लगभग कितने साल की उम्र से उसने तो बैट बॉल खेलना, गली मोहल्ले में खेलना?
हाँ, बारह तेरह साल का था। हाँ। हाँ। हाँ।
अच्छा, तो अच्छा एक चीज़ ये है कि अगर बात करें कि रिंकू की, अब क्योंकि अब उनके पास नाम भी है, पैसा भी है और एक मुकाम भी है, तो अगर मेन बात अब आती है शादी पर, तो शादी को लेकर के क्या प्लानिंग चल रही है, क्या बातचीत चलती है घर में कि शादी करनी है, क्योंकि माँ बाप को फिक्र होती है।
हाँ। हाँ। शादी से राजी नहीं है अभी।
अच्छा, अभी नहीं करना चाहते?
ना, अभी नहीं करना चाहते।
अच्छा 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 अच्छा, तो इसमें वो अपनी मन मर्जी से करने की प्लानिंग है, जैसे कि इच्छा होती है या नहीं, या फिर आप जैसा चाहेंगे, जैसे माँ बाप चाहेंगे?
हाँ। हाँ। ना ही अपनी मर्जी से करे वो।
अच्छा, माँ बाप की इच्छा से नहीं करनी?
हाँ, करेंगे।
नहीं, अभी बताया नहीं उन्होंने, ऐसा कुछ भी नहीं बताया। हम बोलते हैं तो ये बोलते हैं भाभी अभी सेटल हो जाने दो, उसके बाद में ही वो शादी के सोचेंगे।
अच्छा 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 अच्छा, तो मतलब आप फिर भी
मर्जी से तो करेगा ही, जब जानता तो आता ही है।
हाँ, अच्छा, जैसे कि आप अगर कुछ जैसे इच्छा रखते हो कि किस तरीके की बहू आए, काम काजी कोई आए कि नौकरी कर रही हो या बिजनेस कर रही हो या फिर घरेलू हो, किस तरीके से, पढ़ी लिखी तो हो ही, वो तो कोई दिक्कत।
पर वैसे ऐसी लड़की से नहीं करेगा वो।
अच्छा,
हाँ, देख भाल के अच्छी लड़की से करेगा।
मतलब घरेलू घरेलू लड़की घरेलू लड़की से।
हाँ, घरेलू लड़की से करेगा। हाँ।
अच्छा, तो देखने वाले तो आते होंगे वैसे?
देखने वाले से बहुत कह रहे हैं, काफ़ी काफ़ी दिन से कह रहे हैं।
अच्छा, पर अच्छा, परंतु वो करने के लिए अभी राजी नहीं।
ना, मैं मना कर देती हूँ।
अच्छा अच्छा अच्छा
वही राजी नहीं है तो मना करनी
मना करनी पड़ती है।
अच्छा। तो अब हमारे साथ में है क्रिकेटर rinku singh की भाभी जी, तो आपका नाम क्या है?
जी, मेरा नाम आरती है।
अच्छा आरती जी, जैसा कि आपके देवर के आप क्रिकेट मैच देखती होंगी, तो आपको मतलब अभी ये जो पांच बॉलों पे पांच सिक्सर जड़े, तो आप भी देख रही थी उस मैच को?
हम्म। जी जी जी, सारे लोग देखे थे हम, पूरा परिवार देखता है।
अच्छा, तो क्या मतलब किस तरीके का महसूस हो रहा था?
सर बहुत गर्व महसूस हुआ और जब चौके छक्के वो सॉरी छक्के मार रहे थे पांच बॉलों में पांच, तो ये सोच लो खुशी का ठिकाना नहीं था।
हाँ हाँ।
लास्ट छक्का जो मारा था उससे तो ये सोच लो सारे फ्लैट हो गए और बाकी का फिर फ़ोन आना शुरू हो गए, जैसे अब मीडिया वाले आना शुरू हो गए फ़ोन, फिर आस पड़ोस के भी बधाई देने लगे, तो अपनी अपनी खुशी जता रहे थे सारे लोग, तो हम भी इंजॉय कर रहे थे।
अच्छा, हाँ हाँ। हम्म हम्म हाँ जी जी जी। हाँ जी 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 जी। अच्छा अच्छा अच्छा, तो आपकी भी इस मैच के बाद आपके देवर रिंकू से बातचीत हुई?
<chuckles> जी। जी हुई थी, उसी दिन रात को हुई थी।
तो क्या बात? हाँ हाँ
तो कह रहे थे भाभी कैसा लगा, मैंने कहा बहुत अच्छा लगा वो भैया, और काफ़ी टाइम से हमें इस समय का इंतज़ार था कि कुछ अच्छा करें, यूनिक करें कुछ, तो उन्होंने अलग करके दिखाया, बहुत अच्छा लगा था।
हम्म हाँ हाँ। अच्छा, जैसा कि आप अपनी देवरानी के लिए क्या इच्छा रखते हैं, क्या कोई अभी प्लानिंग चल रही है या घर में?
<chuckles> देखो ज, जैसे कि हमें उनकी वाइफ लानी है, जैसे उस हिसाब से उन्होंने तो अभी कुछ ज़ाहिर नहीं किया है। हम भी हम मतलब उनसे अलग नहीं है, वो हमसे अलग नहीं है, ठीक है।
हम्म जी जी, वो तो है। हाँ
जैसा वो कहेंगे, अगर उनकी कोई चॉइस होगी तो हम उसे मानेंगे, और हमारी कोई चॉइस होगी, जैसे उनकी नहीं है कोई, हमारी होगी तो फिर हम बताएंगे उन्हें।
हाँ हाँ। अच्छा, तो किस तरीके की लड़की, जैसे कि कोई बिजनेसमैन हो मतलब, या फिर काम करती हो या घरेलू?
तो ये तो हाँ नहीं, ऐसा होता है कि अब हम हैं, हम हाउस हाउस वाइफ हैं, और अब जैसे ज़्यादा पढ़ी लिखी आ गई हैं, अगर उन्हें बिजनेस मैन हुई, बिजनेस वूमेन हुई, तो हम उन्हें उन्हें सपोर्ट करेंगे, उसमें क्या बात है।
जी जी। हाँ
ये तो अपना अपना नसीब है।
हाँ।
ऐसा ऐसा थोड़ी नहीं होता कि मतलब ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं तो घर में ही बिठा रखें, ऐसा नहीं, उनका जो चॉइस हो वो कर सकती हैं।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ। तो यानी कि अभी तक तो आपके देवर रिंकू ने कोई अपनी चॉइस नहीं बताई है वैसे, और अभी शादी के लिए भी राजी नहीं है वैसे?
नहीं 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 अभी नहीं, अभी हम बोल देते हैं तो बोलते हैं भाभी थोड़ा सेटल हो जाऊँ और क्या कहते हैं अपना इंडिया इंडिया खेल लूँ, उसके बाद में ही करूँगा।
हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा, कोई ऐसा पल भी है जैसे कि जैसे आप शादी होकर के आई इस परिवार में, तो कोई ऐसा पल रहा हो जो दिल को छुआ हो आपको, अगर रिंकू को लेकर के अगर बातचीत करें तो?
जी। हाँ। नहीं, रिंकू भैया मतलब बहुत शांत स्वभाव के हैं और जैसे कि बहुत सहनशीलता है उनमें, कोई कुछ बोल भी जाता है तो पता है, जैसे बाहर का कोई बोल जाता है, हम बोलते हैं वो भैया ऐसे बोल रहा था, तो पता क्या कहते हैं, तो कोई बात नहीं भाभी, अपने हम अपने आप को देखेंगे, हम दूसरे से क्या हमें लेना।
हम्म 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 जी जी जी।
तो उनकी ये बात बहुत ही अच्छी है। जैसे कि हम किसी की बुरी बुराई कर देते हैं एक दूसरे की, तो उनमें ये तो कतई भी नहीं है, दूर दूर तक नहीं है ऐसी बातें उनकी।
हम्म हम्म जी जी जी
उन्हें तो आप भी कभी देखोगे ना तो ये कहोगे कि बहुत अच्छा इंसान है।
हाँ जी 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 हम्म जी तो जी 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 तो ये थी अगर रिंकू की भाभी जी।
हम ही नहीं किसी और से भी पूछोगे ना वो भी यही बात कहेगा।
दर्शकों, अब हम आपको दिखाते हैं क्रिकेटर rinku singh के माता पिता जहां पर रहते हैं और जहां पर उनका जन्म हुआ। तो जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे होंगे, यही दो कमरे हैं जहां पर उनके माँ बाप इस समय रहते हैं। और मैं आपको थोड़ा सा कैमरामैन से कहूँगा थोड़ा सा मेरे साथ चलें तो ये दिखाएं कि देखिए यही एक बाहर का जो मतलब चाहे इसको आप किचन कह दें, चाहे इसको आप गुसलखाना कह दें, तो ये है देखिए। और इसके बाद अगर हम अब अंदर की बात करें, शायद यहीं जन्म हुआ था रिंकू का, इसी वाले कमरे में। तो देखो मैं आपको मैं कैमरामैन से कहूँगा कि आप अंदर का दिखाएं। तो आप देख रहे होंगे कि यह है रिंकू के माता पिता जहाँ रहते हैं, यहीं पर रिंकू का जन्म हुआ था, इसी कमरे में रिंकू। और देखिए ये रिंकू की एक तस्वीर लगी हुई है बतौर बैट्समैन। तो एक ये छोटा सा कमरा है, बहुत ही छोटा सा, शायद इसमें एक बस बेड और ये अलमारी इत्यादि ही बड़ी मुश्किल से आती है। तो यहीं पे इस समय रिंकू के माँ बाप रहते हैं। अब देखिए दूसरा कमरा हम आपको दिखाते हैं, एक ये वाला कमरा है और इसके साथ में ये इधर एक ये वाला कमरा है, क्योंकि उस समय जैसा कि बताया उस समय तो केवल एक ही कमरा था जो हमने आपको दिखाया। फिर उसके बाद जहाँ रिंकू के पिताजी काम करते हैं होकर का, तो वहाँ फिर उन्होंने एक और कमरा दिया गया, जैसे कि ये दूसरा कमरा है। ये जैसे आप मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये दूसरा कमरा है। ये शायद रिंकू की सिस्टर हैं, तो अभी मैं बात कराऊंगा आपको रिंकू की सिस्टर से भी। तो अब हमारे साथ में हैं रिंकू की सिस्टर, तो उनसे भी जान लेते हैं कि आखिर भाई के इस मुकाम के लिए उनकी क्या फीलिंग है। तो आपका नाम क्या है?
मेरा नाम नेहा है।
नेहा जी, जो जैसा कि पांच बॉलों पे पांच सिक्सर का जो मुकाम था आप भी देख रही होंगी, तो मतलब आपकी क्या फीलिंग है अपने भाई के लिए, और आप और किस मुकाम पर देखना चाहती हैं भाई?
जी। जब भैया मैच खेल रहे थे तो हमको भी बहुत अच्छी फीलिंग आ रही थी, क्योंकि ऐसा लग रहा था कि मैच जीतेंगे ही नहीं, क्योंकि जब लास्ट में पांच बॉल पे पांच छक्के लगाए भैया ने तो बहुत ही खुशी हुई।
हाँ सही बात।
ऐसा लग रहा था पता नहीं क्या हो गया, बिलीव ही नहीं हो रहा था ना अपने आप पे ना भैया पे कि ये क्या कर दिया।
जी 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 जी
जब पांच बॉल पे पांच छक्के लगाए, टीम को जीत दिलाई और दो अंक भी प्राप्त कराए, मुझे बहुत खुशी हुई, सबको ही बहुत खुशी हुई थी, झूम उठे थे सब लोग।
हाँ जी जी हाँ अच्छा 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 अच्छा, तो आप अपने भाई को किस मुकाम पर देखना चाहती हैं, जैसे और आगे,
हाँ। हम उनको ब्लू जर्सी में देखना चाहते हैं अब तो।
यानी कि जो इंडियन टीम है उसके खेलते हुए?
जी जी।
अच्छा, आप कितने भाई बहन हैं?
पांच भाई हैं मेरे, मैं सबसे छोटी बहन हूँ उनकी, एक अकेली बहन हूँ मैं।
तो आप अकेली बहन हैं।
जी।
तो देखिए, ये अकेली बहन है तो अकेली बहन का अपने भाई के लिए अलग ही मतलब फीलिंग होती है।
जी।
तो आप देखते रहिए Amar Ujala. मैं अलीगढ़ से चमन शर्मा।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एच डी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।